बनाने में। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ इंजीनियर विवेक कुमार और आज आपके लिए लेके आया हूँ ब्रिज में पियर कैप। पियर कैप किस तरीके से कंस्ट्रक्शन करते हैं, उनका बनाने का क्या प्रोसीजर है और शटरिंग किस तरीके से लगाया जाता है, इसके बारे में आज मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो दोस्तों आप हमारे वीडियो को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और अपने दोस्त लोग को शेयर करिए कि जो आ, जिनको इंटरेस्ट है ब्रिज में वो पूरी नॉलेज ले सकें कि कैसे बनाया जाता है Bridge Construction, किस तरीके से किया जाता है। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे पियर कैप की। ब्रिज का यह एक सब सब स्ट्रक्चर पार्ट है जो ब्रिज के जिसके ऊपर जिसके ऊपर हमारा सुपर स्ट्रक्चर अपना रेस्ट करता है, deck slab deck slab rest deck slab या स्पैन आते हैं। तो वो इसके बारे में आज हम बात करेंगे। तो पियर कैप किस तरीके से बनता है वो आज मैं आप लोग को बताऊंगा। तो Construction Of Pier, तो जैसा कि दोस्तों आप पहले देख लीजिए पियर कैप होता क्या है। पहले आप ये आ, काफ़ी लोगों का कंफ्यूजन होता है कि पियर किसको बोलते हैं और पियर कैप किसको बोलते हैं। तो आप देख रहे हैं ये पोर्शन आपको यहाँ से यहाँ तक दिख रहा है, ये अपना है पियर, और ये ऊपर जो जिसपे आदमी लोग काम कर रहे हैं, जिसपे वर्कर्स लोग काम कर रहे हैं, इसको बोलते हैं पियर कैप। ठीक है, तो आज हम इसके बारे में जानेंगे, इसको कैसे कंस्ट्रक्शन किया जाता है, साइड पे हम कैसे बनाते हैं, इसके बारे में आप आज को पूरा अच्छे तरीके से बताया जाएगा। तो चलते हैं कंस्ट्रक्शन प्रोसीजर की ओर कि कैसे किया जाता है काम। तो पहला तो कंटेंट आप देखेंगे, पहले तो हम इंट्रोडक्शन बताएंगे, फिर वर्क प्रोसीजर कैसे है, फिर इंस्पेक्शन कैसे करते हैं, कंक्रीट क्या है, फिर डी शटरिंग, फिर क्यूरिंग। इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं, बस यही सिंपल से छः पॉइंट है। तो छः पॉइंट को छः पॉइंट को क्लियर किया जाएगा आपके। और ये देखिए पियर कैप आप देख रहे हैं, यहाँ पे प्री कास्ट पियर कैप है। ज़्यादातर से प्री कास्ट पियर कैप जो है मेट्रो में यूज किया जाता है। तो आप देख रहे हैं ये बना के इसको लॉन्चिंग लॉन्चिंग करने जा रहे हैं। तो आप यहाँ देख पा रहे होंगे कि ये देखिए अपना पियर है और पियर के बाद जो इसमें कुछ वर्टिकल बार लगे हुए हैं, इसके ऊपर ले जाके लॉन्चिंग करके इसको अपना कास्टिंग जो अपना गैप बचेगा उसको कास्टिंग करके उसको एक सर्वे ले, सर्वेइंग लेवल जो वहाँ पे सर्वे वाला होगा उसके निगरानी में इसको अच्छे तरीके से फिक्स किया जाएगा। क्योंकि आपका जो इसके ऊपर सुपर स्ट्रक्चर जो पार्ट आएगा, जो अपना डेक स्लैब आएगा, तो वो क्या है, वो एक पॉइंट पे, जिस पॉइंट पे उसका आरएल दिया है उसने आरएल पे होना चाहिए। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे, ये तो आपका प्रीकास्ट है, पर हम आ, हम बात करेंगे साइट के, साइट पे जो कास्टिंग जो साइट पे बनाया जाता है, जिसे साइट पे कंस्ट्रक्शन किया जाता है। तो पहले तो इंट्रोडक्शन जानते हैं कि Pier Cap होता क्या है। काफ़ी लोग, बच्चे लोग काफ़ी लोग कंफ्यूज होते होंगे कि Pier Cap का काम क्या है और Pier Cap क्यों बनाए जाते हैं, तो इसको हम बताएंगे। तो एक महत्वपूर्ण चीज़ें है, आप ये देख रहे हैं यहाँ पे आपका डेक स्लैब है और नीचे हमारा पियर है और उसके बाद Pier Cap है और उसके बाद जो अपना डेक स्लैब है। तो आप ये जान लीजिए Pier Cap क्या करता है कि जो हमारा सुपर स्ट्रक्चर, सुपर स्ट्रक्चर का जो लोड है वो जो है नीचे आता है किसमें, Pier Cap में। और Pier Cap क्या होता है कि Pier Cap जो है नीचे, नीचे ट्रांसफर करता है पियर में, और पियर जो है ट्रांसफर करता है वो ट्रांसफर करता है फाउंडेशन में। फाउंडेशन आपका ओपन फाउंडेशन है, वेल फाउंडेशन है, पाइल फाउंडेशन है। तो इनका काम क्या है, सुपर स्ट्रक्चर के लोड को नीचे ट्रांसफर करना। और ये तो आपका टेक्निकल हो गया। अब आपको ये समझते हैं कि ये ऊपर जो है, ये आप देख रहे होंगे, आप ये देख रहे हैं, ये ऊपर वाला जो पार्ट है Pier Cap, वो क्या होता है कि थोड़ा सा इसका लेंथ विड्थ ज़्यादा होता है, ये इसका लेंथ विड्थ ज़्यादा बनाया जाता है। और Pier Cap, सॉरी जो पियर है, पियर क्या होता है अपना रेक्टेंगुलर, सर्कुलर, ये तो डेढ़ मीटर, दो मीटर, ढाई मीटर, लगभग इतने, लगभग इतने लंबाई चौड़ाई में इनका, इनका कंस्ट्रक्शन किया जाता है। पर एक और, अगर आप इससे कंपैरिजन करें, पियर से आप कंपैरिजन करेंगे तो ऊपर जो है ये चौड़ा होता है। तो आप देखेंगे कुछ इस तरीके से आपको मिलेगा। ये आप देख रहे हैं ये कुछ ऐसे है। तो ये ऐसे क्यों बनाया जाता है, क्योंकि जो आपका स्ट्रक्चर है, जो सुपर स्ट्रक्चर है, वो क्या होता है, आपको लेंथ, उसकी लेंथ और विड्थ ज़्यादा होती है, तो उसको रेस्ट करने के लिए उसको जगह चाहिए, तो उसको जगह, जगह चाहिए होता है। तो इसलिए जो है हम इसको ऐसे थोड़ा सा चौड़ा करके बनाते हैं, लंबाई चौड़ाई में इसको ज़्यादा चौड़ा करके बनाते हैं। आप देख पा रहे हैं यहाँ पे आपको दिख रहा है ना, क्या होता है, जो ऊपर, ऊपर अपना जो है लेंथ और विड्थ जो है चौड़ा है, तो उसको रेस्ट करने के लिए आपको एक कैप की जरूरत पड़ती है जो आ, मतलब काफ़ी लेंथ में वो भी रहता है कि वो ताकि जो ईजिली उसके ऊपर सुपर स्ट्रक्चर जो अपना डेक स्लैब है, अपना जो स्पैन आएगा वो अच्छे तरीके से फिक्स हो जाए। इसलिए हम उसको चौड़ा बनाते हैं कि ता, ताकि वो काफ़ी अच्छे तरीके से वहाँ के लोड को जो है उसका लोड को बियर कर सके, वो अपने अंदर ले सके। तो आप देख रहे हैं इस पार्ट को जो बोलते हैं हम Pier Cap बोलते हैं, ठीक है। इस पार्ट को हम बोलते हैं Pier Cap। अब Pier Cap आपको मैंने जैसे बताया कि ये क्या होता है कि ये लोड जो है आप देख रहे हैं, pier cap transfer the load from the super structure to the pier. Pier load जो है सुपर स्ट्रक्चर का जो लोड आ रहा है वो ट्रांसफर करता है कितना, किसमें, Pier Cap में। और Pier Cap किसको ट्रांसफर करता है, पियर में। यहाँ देख रहे हैं super structure to the pier, मतलब पियर में जो ट्रांसफर करता है। इसलिए जो है हम इसको Pier cap को बनाते हैं और they hold the bridge girders on a bearing. और इसके ऊपर जो होता है हमारा गर्डर आके रेस्ट करता है और बियरिंग बनते हैं, पेडेस्टल बनते हैं। तो वही चीज़ें इन पे लिखा गया है कि इनको डिस्क्राइब किया गया है कि जो अपना सुपर स्ट्रक्चर का जो पार्ट है वो आके उस पर रेस्ट करे और पेडेस्टल रेस्ट रेस्ट करे, बियरिंग रेस्ट करे। तो पेडेस्टल और बियरिंग के बारे में भी मैं आपको बताऊंगा। फिलहाल आज पियर कैप है, तो पियर कैप के ऊपर वाला जो पार्ट आता है वो पेडेस्टल आता है और पेडेस्टल के ऊपर आता है अपना बियरिंग। तो आज मैं पियर कैप के बारे में बात करेंगे। पेडेस्टल का एक नेक्स्ट टॉपिक रहेगा, नेक्स्ट वीडियो में आपको मैं लेके आऊँगा। तो अभी आप फिलहाल देख जान लीजिए पियर कैप के बारे में आपको क्लियर हो गया होगा कि कौन सा पार्ट क्या है। अब आते हैं, इंट्रोडक्शन तो आपका कंप्लीट हो गया। अब देखते हैं वर्क प्रोसीजर, इसको वर्क करने कैसे वर्क किया जाता है, कैसे बनाया जाता है। तो पहले तो आप क्या करेंगे, अब देखिए आप एक बार इमेजिन करिए कि आपका यहाँ तक पार्ट कंप्लीट नहीं है, पियर कैप बना नहीं है, पियर तक आपका कंप्लीट है, ठीक है। तो उसमें हम क्या करते हैं, फिर यहाँ पे एक शटरिंग लगाते हैं, शटरिंग लगाते हैं, उसको नीचे से जो अपना बॉटम शटरिंग होता है, बॉटम शटरिंग पहले फिक्स करते हैं। तो अब देखेंगे तो शटरिंग के बारे में आपको बताऊंगा। ये लिखा है cleaning of the form work of the oiling, मतलब जो आपके शटरिंग है जिससे आप पियर कैप बनाओगे, जिससे आके रेस्ट करेगा, तो उसको बनाने के लिए शटरिंग, हमको शटरिंग की जरूरत पड़ेगी। तो शटरिंग जो है आपका पहले क्लीन होना चाहिए, अच्छे तरीके से उसको साफ करना है और उसमें ऑयल लगाना है। ऑयल कौन सा का शटरिंग ऑयल होता है और उसमें ग्रीस मिक्स होता है। अब ये हम क्यों करते हैं, ऑयलिंग हम क्यों करते हैं, क्योंकि जब हमारा कंक्रीट उसमें हो जाएगा, कंक्रीट आप जब पोरिंग कर लोगे, जब आप उसको डी शटरिंग करोगे 12 घंटे या 20 घंटे 24 घंटे के बाद जब भी आप उसको डी शटरिंग करेंगे तो क्या है कि वो ईजिली तरीके से उसको छोड़ देता है। वो छोड़ने का काम ग्रीस और ऑयलिंग का काम है, इसलिए आपको उसको अच्छे तरीके से साफ़ करना है और उसमें साफ़ भी इसलिए करना है ताकि उसमें कोई कंक्रीट ना लगा रहे, क्योंकि अगर कंक्रीट लगा रहेगा तो वो उसके शेप का वो बन जाएगा। तो इसलिए हमको अच्छे तरीके से क्लीन करता है, क्लीन करना है, साफ करना है, इस चीज़ का ध्यान देना है आपको। और फिर क्या लिखा है, ensure the presence and positions of any instructor embedded part bearing in the pier head prior to concrete. Concrete करने से पहले, कंक्रीट करने से पहले आपको उसके अंदर जो है बियरिंग पार्ट, पेडेस्टल पार्ट और पेडेस्टल का जो रेनफोर्समेंट है उसको भी होल्ड करना है, सेट करना है वहां पे, ठीक है ना। Their position may be verified as per drawing using surveying instrument, मतलब सर्वेइंग इंस्ट्रूमेंट को यूज करना है आपको और उसके सहारे आपको जो पेडेस्टल का जो पोजीशन है वो आपको सेट करना है, क्योंकि आपको ऐसा नहीं कि पियर कैप को आपको कास्टिंग कर लेना है उसके बाद पेडेस्टल बनाओगे, नहीं, आप कास्टिंग तो उसके बाद ही करोगे, पर उसमें पेडेस्टल में हमारे स्टील लगते हैं, उस स्टील को पहले उसी में प्रोवाइड करना है कि ताकि उसकी जो मजबूती बनी रहे, ठीक है। तो ये एज पर ड्राइंग के हिसाब से आपको वहाँ पे सेट करना है और सर्वेइंग का आपको सर्वे का जो है इंस्ट्रूमेंट लेके आपको ऑटो लेवल या टोटल मशीन ये लेके आपको जो है करना है। फिर फिर नेक्स्ट देखेंगे, tie the reinforcement as per the bar bending schedule and check with the drawing and record jointly. जो भी उसके रेनफोर्समेंट है उसको एज पर ड्राइंग के हिसाब से आपको वहाँ फिक्स करना है और अच्छे तरीके से उसको चेक करना है, जो जहाँ पे जॉइंट आ रहे हैं, कहाँ पे कितने लेंथ का हमारा आ, किस पॉइंट पे सेंटर पॉइंट से हमारा कितना दूरी पे पेडेस्टल आएगा, लेफ्ट साइड और राइट साइड, इसको अच्छे तरीके से एज पर ड्राइंग के हिसाब से हमको सेट करना है। फिर place and fix the form, complete the form work, care to be taken to ensure that proper slope is maintained as per drawing between two pier. अब ये क्या बोल रहा है, ये कह रहा है कि आपको प्रॉपर तरीके से शटर, शटरिंग, शटरिंग फिक्स करना है, ठीक है। बॉटम का भी लग गया है, फिर उसके बाद साइड का जो है अपना साइड का, साइड का जो शटरिंग है वो भी लग जाएगा। उसके बाद लगाने के बाद आपको प्रॉपर दो पियर, मतलब आपका तीन पियर होगा जिस, जिस पे आप काम कर रहे हो, आगे वाला या पीछे वाला, तो आपको स्लोप मेंटेन चेक करना है कि वो प्रॉपर लेवल में है कि नहीं है, सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस पे है कि नहीं है, तो आपको प्रॉपर स्लोप भी चेक करना है। या तो ऐसा नहीं कि ऊपर नीचे हो गया है, आपका ऊपर नीचे होगा तो गडर ऊपर नीचे होगा, तो गडर ऊपर नीचे होगा तो ये फिर जो है आपकी जो व्हीकल्स वगैरह हैं वो चलने में तकलीफ आएंगी, तो इसलिए आपको एक लेवल में लेके चलना है, ठीक है। फिर नेक्स्ट आप देखेंगे इंस्पेक्शंस। अब आपको वहाँ पे चेक करना है कि क्या-क्या आपको चीज़ें चेक करनी है। आपको ये भी ध्यान देना है कि आपको कंप्लीट होने के बाद आपको प्रॉपर तरीके से चेक करना है हर एक चीज़ को। अब चेक करने में हम आप देखेंगे कि इसमें क्या-क्या चेक करना है। पहला तो check the for the dimension and very vertically of the side, ठीक है। पहले तो हम डायमेंशन चेक करेंगे, पियर कैप का कुछ लेंथ और विड्थ होगा, लंबाई और चौड़ाई है होगा, उसको चेक करेंगे। और वर्टिकली ऑफ the side, जो वर्टिकल में आपने साइड में आपने जो आ, लगा रखा है शटरिंग, उसको भी अच्छे तरीके से चेक करना है। फिर देखना है चेक the concrete equipment. आपको इक्विपमेंट जो कंक्रीट करेंगे वो काफ़ी हाइट होगा, हाइट होने की वजह से ऊपर रहेगा, तो उसमें आपको क्या करना है, वहाँ पे बूम प्लेसर, बूम प्रेशर का आपको वहाँ पे जरूरत पड़ेगी, उसको चेक करना है कि वो आपका साइड पे है कि नहीं है। ऐसा नहीं होना चाहिए कि कंक्रीट आपका पहले आ गया और फिर वो बाद में आएगा। उसको आपको कंक्रीट करने से पहले, कंक्रीट करने से पहले आपको लाके वहाँ पे सेट करना है, क्योंकि उसको सेट करने में काफ़ी टाइम लगता है। तो आप वो ऑपरेटर लोग जो उनका जो ऑपरेटर होता है वो अपना सेटिंग का सिस्टम वो लोग जानते हैं, तो वो एक लेवल पे रख के और फिर उसको, अ, अ, कंक्रीट को ऊपर पहुंचाया जाता है। तो आपको ये पूरा चेक करना है कि आपका मशीन है कि नहीं है, और है तो वो लेवल में सब सेट किया है कि नहीं किया है। कंक्रीट पंप, बकेट और working condition and mark, mark ready for a placing concrete.
और आपका make ready for a placing concrete, ठीक है, जो आपका कंक्रीट का पोजीशन जहाँ पे आपको कंक्रीट कंक्रीट करना है जिस Pier Cap का, वहाँ पे आपको प्रॉपर तरीके से हर चीज़ का बूम प्लेसर का, बूम, फिर बकेट का, ये सब चेक करना है। फिर आएंगे next, check the vibrator for a compacting concrete is working condition. आपको वाइब्रेटर का भी बहुत ध्यान देना है। वाइब्रेटर आपको ब्रिज बनाना, बनाने में आपका ये बहुत महत्वपूर्ण इंस्ट्रूमेंट है, इक्विपमेंट है। ये आ, बिना आप आ, ये भी बिना वाइब्रेटर के आपको कंक्रीटिंग नहीं करना है, चाहे आपका Bridge Construction हो चाहे बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन हो, कोई भी आप कंस्ट्रक्शन करेंगे उसमें बिना वाइब्रेटर को आपको नहीं करना है। और वाइब्रेटर का आप जानते हैं ये क्या करता है कि जो अंदर एयर है उनको बाहर निकालता है और प्रॉपर तरीके से कंक्रीट को सेट करता है। तो आपको वाइब्रेटर रखना वहाँ पे ज़रूरी है। और नीडल आपको या तो 40 एम एम, 60 एम एम जो आपको वहाँ पे एज पर ड्राइंग के हिसाब से दिया गया है कि आप वाइब्रेटर 40 एम एम से दीजिए या वाइब्रेटिंग करिए या 60 एम एम से दीजिए, तो वो आपको प्रॉपर तरीके से चेक करना है। और वर्किंग कंडीशन में है कि नहीं है, कहीं आप देखेंगे ऐसा ना हो कि आपके कंक्रीट आ गया है, बूम प्लेसर भी आ गया है, सब आके रखा गया है और आपका वाइब्रेटर काम नहीं कर रहा है, तो ये चीज़ें नहीं करना है, ठीक है। अब नेक्स्ट देखेंगे, receive concrete grade to be as per drawing, approved, approved drawing and check for it, uh, its workability, ठीक है। तो कंक्रीट आपको जो कंक्रीट की गाड़ी जो आई, आई रहेगी आपकी, आपको उसमें भी चेक करना है। वो, आ, आपको एक स्लिप देगा जिसमें आपको लिखा होगा कि कौन से ग्रेड का है। अगर वहाँ पे एम फोर्टी थर्टी फाइव है या फोर्टी है या फोर्टी फाइव है, जो भी ग्रेड का आप दिया गया है तो आपको चेक करना है कि आपका जो कंक्रीट है उस ग्रेड का है कि नहीं एज पर ड्राइंग के हिसाब से। ऐसा नहीं कि आपको किसी दूसरे ग्रेड का डाल देना है। अगर आपको वहाँ दे रखा है एम फोर्टी फाइव, आपने डाल दिया थर्टी फाइव, तो ये चीज़ आपको चेक करना है। ये इंजीनियर की वहाँ पे रिस्पॉन्सिबिलिटी है। अब नेक्स्ट बढ़ते हैं, नेक्स्ट जानते हैं क्या करना है। कंक्रीटिंग, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कंक्रीटिंग को आपको चेक करना है। और बूम प्लेसर का मैंने आपको बताया था कि कैसा है, देख लीजिए ये कंक्रीट बूम, बूम पंप है, ये देख रहे हैं आप, ये कंक्रीट है, ये टीएम आके खड़ा है और ये मशीन आपको पहले ही मंगा के प्रॉपर अच्छे तरीके से इसको लेवलिंग में, अ, करवा के लेवलिंग में इसको लेना है। और बूम प्लेसर जो है आपका हाइट पे, अ, जितना भी हाइट पे होता है तो आपको बूम प्लेसर से ही काम किया जाता है, साइड पे, अ, बूम प्लेसर की बहुत ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। तो ये है। अब इसमें ग-, कंक्रीट जो आपका है, दे रखा है, कंक्रीट आप, अ, 45 एम ग्रेड का है, ठीक है। तो एज पर ड्राइंग के हिसाब से वहाँ पे आपको 45 का कंक्रीट आएगा, तो आपको 45 एम, अ, ग्रेड का ही वहाँ पे कंक्रीट पहुँचाना है। और Thoroughly vibrate to have a homogeneous layer, ठीक है ना। तो वाइब्रेटर आपको पूरा अच्छे तरीके से देना है कि ताकि आपका होमिक हनीकॉम्ब जो है वहाँ पे न मिले। हनी वाइब्रेटर एक तो आपका एयर निकालता है जो आपके कंक्रीट में है और हनीकॉम्ब से भी बचाता है और कंक्रीट को अच्छे तरीके से सेट करता है। तो ये चीज़ें आपको प्रॉपर हमेशा चेक करते रहना है। तो दोस्तों हमारे वीडियो को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और अपने दोस्त को शेयर करिए। मैं ब्रिज के बारे में पढ़ा रहा हूँ आपको, ब्रिज कैसे बनाया जाता है ये चीज़ें आपको सिखाएंगे। तो फिर नेक्स्ट पार्ट पे आते हैं। कंक्रीट होने के बाद आपको क्या करना है, 12 घंटे या 15 घंटे के बाद जो आपको डिशटरिंग करना है। तो डिशटरिंग आप देख रहे हैं यहाँ पे ये आपका कंक्रीट हुआ है, ये आपका पियर कैप है, उसके बाद यहाँ पे डिशटरिंग किया गया है। पर डिशटरिंग जो है आपको साइड, साइड का करना है। क्या होता है कि चौदह, चौदह दिन के बाद ही जो है हम बॉटम वाला निकालते हैं। यहाँ पे बॉटम का निकला हुआ है, पर आपको साइड साइड का क्यों निकालना है, बॉटम का जो है रहने देना है। इस चीज़ का आपको ध्यान देना है। एज पर ड्राइंग के हिसाब से, क्लाइंट के हिसाब से जो है 14 डेज तो मिनिमम है, 14 डेज के बाद ही आप बॉटम का निकाल सकते हैं। जैसा कि आप अपने घरों में स्लैब का, जब घर में आप स्लैब का कास्टिंग किए होंगे तो देखते होंगे आपका जो ठेकेदार वहाँ पर आता है वो क्या करता है, 14 दिन के बाद निकालता है। तो आपको ये चीज़ें ध्यान देनी है। वो कंक्रीट जो है अच्छे तरीके से सेटलमेंट हो जाता है 14 दिन के बाद, तब जाके हमको निकालना है। सेम प्रोसीजर यहाँ पे भी करना है, आपको साइड साइड का केवल निकालना है। ये नीचे का ये जो आपको बॉटम का दिख रहा है ये बॉटम का नहीं निकालना है। अब नेक्स्ट देखते हैं डी शटरिंग करने के बाद आपको क्या करना है, अब ये चीज़ देखते हैं। तो डी शटरिंग करने के बाद आता है क्यूरिंग। आपका क्यूरिंग बहुत ही महत्वपूर्ण पार्ट है। आप जैसा देखेंगे ये क्या करता है, curing is the process of maintaining satisfactory temperature and moisture. जो अंदर उसका टेम्परेचर है और मॉइस्चर जो है उसको मेंटेन करके रखता है। तो क्यूरिंग आपको 28 दिन तक तो क्यूरिंग आपको बहुत ज़रूरत है, ज़रूरी है। आपको बिना 28 दिन तो बिना बोले आपको क्यूरिंग करना ही है। और क्यूरिंग देख रहे हैं, क्यूरिंग या तो आप दो तरीके से करते हो, या तो क्यूरिंग कंपाउंड लगा सकते हो या तो वाटर से कर सकते हो। तो पानी से अगर आप क्यूरिंग करेंगे तो उसको चारों तरफ जो है घनी बैग लगाएंगे और घनी बैग लगा के हमेशा उसको बोरी को जो है घनी बैग को हमेशा गीली करते रहेंगे, गीला करते रहेंगे। अब देख रहे हैं अब क्यूरिंग कंपाउंड क्या होता है मैं बता देता हूँ आप लोग को। ये आपने जैसे साइड का निकाला, साइड का आपने जैसे ही डिशटरिंग किया, उसके बाद आपको क्या है, क्यूरिंग कंपाउंड एक पेंट टाइप का होता है, उसको आपको यहाँ पे पूरा जो है पेंट कर देना है कि ताकि कोई एरिया छूटा ना हो। इससे क्या होता है कि जो टेम्परेचर होता है वो टेम्परेचर अंदर नहीं जाता है, कंक्रीट के अंदर नहीं जाता है और कंक्रीट का जो मॉइस्चर है वो बाहर नहीं जाता है। तो वो एक लेयर प्रोवाइड करता है। तो लेयर क्या है वो सेव करता है, जो आपका अंदर का जितना टेम्परेचर है और जो मॉइस्चर है वो मेंटेन रहता है। तो ये क्यूरिंग आप देखेंगे जो सिटियों में मेट्रो वगैरह जो बनते हैं तो सिटी में आपको पानी गिराना सड़कों पे अलाउ नहीं है, क्योंकि वहाँ पे यातायात का जो जो यातायात चल रहे हैं वो काफ़ी हमेशा हर टाइम पे चलते रहते हैं। अगर आप वहाँ पे गीला करेंगे तो फिर यात्री जो है वहाँ पे जो जा रहे हैं वो लोग आपको काफ़ी डिस्टर्ब करेंगे। तो इसलिए क्या है, वहाँ पे क्यूरिंग कंपाउंड यूज करते हैं, पानी यूज नहीं करते हैं। अगर आप पानी यूज करेंगे कंटिन्यू तो आपकी सड़कें जो है गीली हो जाएंगी, जिससे जो लोग चल रहे हैं उनको तकलीफ होगा। तो ये चीज़, इस चीज़ का आपको ध्यान देना है। और एज पर ड्राइंग के हिसाब से वहाँ क्लाइंट ने क्या आपको रिक्वायरमेंट मांगा है कि हमको क्यूरिंग कंपाउंड चाहिए या फिर अपना आ, पानी चाहिए। तो ठीक है, अब ये अपना डिशटरिंग हो गया, फिर क्यूरिंग हमने किया। तो ये अपना है आ, साधन, अपना ये आ, ब्रिज बनाने का, जो पियर कैप बनाने का सिंपल सही है फार्मूला। अब मैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों आपको लेके आऊँगा इसके स्टील के बारे में। आज के लिए ऊपर ऊपर मैंने बताया कि कंक्रीटिंग या पियर कैप कैसे बनाते हैं, शटरिंग कैसे लगाते हैं, और शटरिंग लगाने के बाद आपको उसको प्रॉपर तरीके से चेक करना है। वर्टिकल आपका जो शटरिंग साइड शटरिंग है उसको भी प्रॉपर अच्छे तरीके से चेक करना है प्लम से। प्लम आप जब ऊपर से नीचे प्लम गिराएंगे तो आपको चेक करना है कि दोनों साइड में बराबर लेंथ मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है, जो अपना जो भी है प्लम गिराने के बाद। मतलब एक अगर ऊपर अगर आपका सौ एम एम आ रहा है तो नीचे अगर आपका डेढ़ सौ एम एम आ रहा है, एक सौ बीस एम एम आ रहा है, तो ये चीज़ें गलत होती हैं। वो साइड मतलब साइड जो आपका अप डाउन लगा हुआ है, तो ऊपर पूरा लेंथ आपको बराबर चेक करने के लिए जब भी आप प्लम गिराएंगे, जो आपका धागा होगा वो अगर सौ एम एम आ रहा है तो ऊपर भी सौ एम एम आए और नीचे भी सौ एम एम आए। इस चीज़ का आपको पूरा प्रॉपर तरीके से ध्यान देना है, लेवल ध्यान देना है। तो आज ये टॉपिक है दोस्तों पियर कैप का कैसे बनाते हैं। नेक्स्ट वीडियो में लेके आएंगे कि रेनफोर्समेंट कैसे वहाँ पे उसकी कटिंग लेंथ निकाली जाती है, कैसे उसको फिक्स किया जाता है। तो दोस्तों आप लगे रहिए हमारे ऐसे ही वीडियो के साथ। हम ब्रिज के बारे में आपको अच्छे तरीके से बताएंगे कि कैसे काम किया जाता है। तो अलविदा और जय हिंद दोस्तों। तो करना है खास तो चलो आ, हमारे साथ सिविल की बात गुरुजी के साथ। जय हिंद, जय भारत।